नमस्कार दोस्तों, bharat और india इस पे चर्चा हुई है, बहुत ज़्यादा चर्चा हुई है, बहुत वीडियोस डले हैं। पहले मैंने सोचा मैं डालूं, फिर दुनिया डाल रही थी, फिर इतने वीडियोस डल गए, फिर ऐसा लगा कि क्या मेरे पास कुछ बहुत वो होगा कहने के लिए, तो मेरे पास अभी भी कुछ है कहने के लिए। आपने I am sure आपकी भी ओपिनियन होगी इस चीज़ पे, तो इस पे चर्चा करते हैं जी। india और bharat पे जैसे दुनिया ने चर्चा करी वैसे करते हैं, कौन सा होना चाहिए, कौन सा ज़्यादा ठीक है। तो पहले ये जो india वर्ड है ना, इसको एकदम अंग्रेजों का नहीं बोल सकते इतनी जल्दी। हाँ है बाहर का ही, लेकिन india ऐसा नहीं कि ब्रिटिशर्स नाइनटीन सेंचुरी एटीन सेंचुरी, ये तो आप मेगस्थनीज तक जाएंगे ना, जब अलेक्जेंडर आया था उसकी किताब में वो इंडिका और इंडिका वो वर्ड स्टार्ट हो गया था। तो ये बाहर का वर्ड है, मान लिया बात, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये कोई नया वर्ड है, ठीक है। ये बहुत बहुत पुराना है, बहुत पुराना है। This name है, वो कोलंबिया जब चला था, कोलंबस, सॉरी कोलंबिया नहीं, कोलंबस चला था india को ढूंढने, तो अमेरिका चला गया, तो वो india ही आया, आना चाह रहा था। वास्को डाम-, गामा भी india ही आया था, ठीक है। तो ये एक चीज़ ये समझ लेते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़, bharat उससे भी पुराना है, bharat उससे भी पुराना है, ठीक है। ये bharat बोलने में थोड़ा फीलिंग ज़्यादा भी आती है, पर india और bharat को हम ऐसे समझेंगे जैसे हम अपने देश में हम india भी बोले bharat भी बोले, तो बच्चे के दो नाम नहीं होते, एक प्यारा नाम होता है पापा मम्मी बोल देते हैं जैसे, एक वो जब बड़ा हो जाता है, परिपक्व हो जाता है, तब उसका नाम हो जाता है। कुछ लोग उसको कुछ नाम से जानते हैं, फिर कुछ फ्रेंड्स भी नाम रख लेते हैं, ठीक है। कोई निकनेम हो जाता है आपका, ठीक है, सांगवान सैंगो बन जाता है। अब लोग बोलते हैं सैंगो क्या है और क्या है, को प्यार से कोई किसी को कुछ बोलते, प्यार झलकना चाहिए, आदर झलकना चाहिए, मज़ा आना चाहिए। क्या ये डिबेट, डिबेट अच्छा है, मैं ये नहीं कहूँगा फालतू का डिबेट है, एक बार अपना है। अब आपको थोड़ा और तरीके से बताता हूँ, समझाता हूँ। आप इसको ऐसे देख सकते हैं कि bharat में india का स्पिरिचुअल एलिमेंट है, जो हम स्पिरिचुअलिटी और ये सब चीज़ों के लिए जो खड़े होते हैं, अध्यात्म है, जो चीज़ें इतनी आसानी से ना समझी जा सकती ना समझाई जा सकती, वो एलिमेंट पुराना वो bharat है। India is more maybe materialistic and the way the world sees us. तो ये हमें कोई india को गायब नहीं करना है, हमें bharat को कोई गायब नहीं करना है, हमें ये नहीं कहना है कि ये bharat है, या दोनों को इंटरचेंजेबली यूज़ कर सकते हैं। दोनों नाम कॉन्स्टिट्यूशन में है, कोई अमेंडमेंट पास करने की ज़रूरत नहीं, कुछ नहीं। इट इज़ लाइक वो नाम से भी बोलने लग गया, ठीक है। आपको देखना है कि जिस तरह बोलते हैं ना, कई बार रिक्लेम करनी पड़ती हैं चीज़ें, और कई बार होता है कि चेंज, चेंज और रिक्लेम में फ़र्क है। जैसे कि मैंने अभी हाल ही में ये वाली चीज़ सुनी है कहीं से, तो मैं आप लोगों को ये चीज़ के एग्जाम्पल्स के तहत बताता हूँ। जैसे कई चीज़ें चेंज हुई, अपना मद्रास चेन्नई बन गया, कैलकाटा कोलकाता बन गया, बॉम्बे मुंबई बन गया, ठीक है। उससे पहले आपका लेनिनग्राड होता था, तो उससे सबसे पहले सेंट पीटर्सबर्ग था, फिर वो लेनिनग्राड बना, लेनिनग्राड फिर सेंट पीटर्सबर्ग बना। तो चेंज जो हुआ वो लेनिनग्राड था, चेंज और उसके बाद सेंट पीटर्सबर्ग बन के रिक्लेम हुआ। जैसे इंडिया में अगर अपने भारत में अब देखें तो जैसे प्रयागराज है, उससे पहले Allahabad, Allahabad was the change. तो Prayagraj is not the change, it is reclaiming of something. तो उसमें इतना बुरा और ऐसे करने की ज़रूरत नहीं। और अब भी इंटरचेंजेबली यूज़ होता है, और कई बार तो वैसे भी चेंज हो जाता है, जैसे गुड़गांव और gurugram। अब चैनल के नाम में आपका gurugram भी है, भाई गुड़गांव तो वैसे ही <laughs> गुड़गांव ही था, अब उसको gurugram कर दिया तो गांव भी ग्राम है, ठीक है, और वो गुड़ was a short form for guru, तो ऐसे भी कई बार हो जाता है। लेकिन आज भी लोग गुड़गांव ही बोलते हैं। लोग जिसको जो सरल भाषा में, जिसको जो जैसे समझ में आता है बोलना है। कई बार आपने वाराणसी कर दिया, उससे पहले बनारस था, उससे पहले काशी था, तो अब भी जो पुराने लोग हैं जो समझते हैं वो काशी बोलते हैं, ठीक है, वाराणसी बोलने वाले भी हैं, बनारस बोलने वाले भी हैं। तो इसमें कोई बुरी चीज़ नहीं है, जस्ट मतलब कि इस पे लड़ाई हो जाए, नहीं bharat तो ये इसकी रजिस्ट्री होगी है और india इसके को बना, और ये इशू थोड़ा रेज इसलिए हुआ कि थोड़े वो, वो उसमें तो कोई नहीं है, ये I dot N dot D I ये बना है तो ये इससे थोड़ा सा वो हुआ है, नहीं तो कोई पूछे ये हल, ये वाले प्रोग्राम जो हल्ला डिबेट दो साल पहले क्यों नहीं हुआ, तीन साल पहले क्यों नहीं हुआ, चालीस साल पहले क्यों नहीं हुआ, क्योंकि अब वो नैरेटिव तो देना ही पड़ता है। बिकॉज ये आप इसको सोचो जो अभी ये डिबेट चल रहा है, it is more of a marketing debate कि भी पेप्सी कोला की वॉर चल रही है या कोई इस तरह का कुछ दो ब्रांड्स होती है ना जो आपस में मार्केटिंग कर रही है, तो हमें क्लैपिंग करनी है। जिसने india का एक करा उसने क्लैपिंग करनी है as a audience, as this thing, फिर ये bharat वाली और इसकी भी क्लैपिंग करनी है। इसमें ऐसे लड़ना झगड़ना नहीं है। कंट्री के नाम में ये जो डिबेट्स हो रहे हैं और ये जो सेटल ये हो रहा है, ये चर्निंग हो रही है। चर्निंग जब भी चर्निंग हो रही होती है, वो मक्खन निकलना होता है तो थोड़ा जोर तो लगता है, वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, सेंट्रीपिटल फोर्स और वो टाइट होना और वो अलग होना, वो we are going through that churning as a country. इस चर्निंग को आप इंजॉय करो बिकॉज कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ छूट जाएगा, कुछ ना कुछ नया आ जाएगा और वो फॉर्म चेंज हो जाएगी। आपको देखना है वही दूध दिखता है, वही दूध से दही बन जाती है, वही दही से फिर वो आप मक्खन निकाल रहे हो, वो मक्खन एग्जिस्ट करता है उसमें, मक्खन एग्जिस्ट उस दूध में भी करता था, दूध से दही, दही से मक्खन। तो ये एक प्रोसेस है। इस प्रोसेस पे हम ये नहीं बोल सकते ये अच्छा ये अच्छा, ये एक प्रोसेस है, डायनेमिक सिचुएशन है, चीज़ें आगे चलेंगी, इसमें तनाव लेने की ज़रूरत नहीं है, ना लेने की ज़रूरत है ना देने की ज़रूरत है। नहीं यही बहुत अच्छा, क्योंकि वो अब इसको बार बार लोग क्या कह रहे हैं कि मैं बार बार एक चीज़ बोलता हूँ और इस चैनल पे शायद पहली बार बोल रहा हूँ, किसी चीज़ को अच्छा होने के लिए किसी चीज़ को बुरा होना ज़रूरी नहीं है।
ये लोग अगर समझ जाएं तो बहुत रिश्ते भी ठीक हो जाएं। अगर अगर आप एक बेटे हैं और आपकी शादी होगी, अब आप पति हैं, तो अच्छा पति होने के लिए अब खराब बेटा नहीं बनना। ये चीज़ जिस दिन माँ जो कि सास है और बीवी जो कि बहू है वो समझ जाए ना कि ये बेटा प्लॉट की रजिस्ट्री नहीं है जो हमारे नाम पे ट्रांसफ़र होनी है, ये अपना इंडिपेंडेंट इंसान है, ये capable of giving love and respect and protection है, एंड ये माता को भी देगा, और अगर जो माता को नहीं देता वो पत्नी को कहाँ से दे देगा। तो ये जिस दिन पत्नियों के भेजे में आ जाएगा तो ये इनसिक्योरिटियाँ ख़त्म हो जाएंगी। जो एक 25 साल से अच्छा, क्योंकि उसमें क्या ना वो स्ट्रेस से रहता है, उस बेटे को प्रूव करना है। अब मैं मैरिटल काउंसलर हूँ तो इसलिए एग्जाम्पल्स तो मेरे निकलेंगे ये वाले, ठीक है, पर ये प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है, यही सिटीजन को भी देखना है। अगर मैं इंडिया बोलता हूँ बार बार तो इसका मतलब नहीं कि मैं bharat के अगेंस्ट हूँ, या मैं bharat बोलना चाहता हूँ किसी टाइम पे या किसी सिचुएशन में तो इसका मतलब नहीं मैं इंडिया हूँ। World will see us in different ways and call us something, we may see us in a different way. मैं इसको ऐसा देखता हूँ, bharat इज हमारे अंदर और india इज बाहर से, how people look look at us. Both are equally lovable and respectable. एक तीसरा नाम भी है, और मैं इसमें india की एक और इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ आपको। अब india ऐसा लग रहा है कि अरे india ऐसे हो गया because in opposition वालों ने नाम रख लिया कर लिया, तो india अब लोगों को चीची लग रहा है। मैं आपको बताऊं, जब अ, india और bharat हम आज़ाद हुए तो India was that premium number. जैसे होता है ना वो गाड़ी का नंबर होता है, मारुति जब आई थी तो लाल रंग और वाइट कलर में आई थी। लाल रंग में जब नई नई आई थी यहाँ पे पाँच हज़ार का प्रीमियम होता था, sixty five sixty seven thousand की आती थी वाइट, और वो आती थी सेवेंटी टू थाउजेंड की। नाइनटीन एटी फाइव का एटी सिक्स का रेट बता रहा हूँ आप लोग को। तो लाल को प्रीमियम था, तो उसी तरह india पे प्रीमियम था, बिकॉज वो जिन्ना जी जो हैं, पाकिस्तान के फाउंडर जो हैं, ही वॉज लाइक कि यार ये india हमें क्यों नहीं मिल रहा, इनको क्यों मिल रहा है? बिकॉज वो इंडस वैली सिविलाइजेशन, इंडस से इधर होना, वो सारा इंडस पिंडस तो वो पाकिस्तान में रह गया ना, तो india हमारे साथ रह गया, तो india प्रीमियम था। अदरवाइज india में बहुत डिबेट हुआ। अब वो उस टाइम पे जब डिबेट हो रहा था नामों का, तो हमारे फोर फादर्स जो थे, जो कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा है वो सब बन रहा है, वो दोनों में से एक ही रख सकते थे ना। उनने इसलिए रखा क्योंकि india एक कंटिन्यूटी था कि भी जो डिलीवरी हुई है नए बच्चे की वो <laughs> उसका नाम अलग है, ये मदर कंट्री यही है। आप इस तरह भी समझ सकते। तो एस, उस टाइम वो प्रीमियम था। पाकिस्तान वाज टू हैप्पी कि india bharat कर ले, हम india हो जाए या हमारा को नाम ये स्टिक कर जाए। तो India was at a premium आज़ादी में, तभी वो दोनों चीज़ लिखी गई हैं एंड कोई बुरी चीज़ नहीं है। क्यों हम इसमें एक और एक की चॉइस करें? मैं तो बार बार बोलता हूँ, हम तो हरियाणा वाले हैं, वो कहते हैं भाई साहब रसगुल्ला खाओगे या खीर खाओगे? हम तो कहते हैं तेरे दोरे एक, एक का कटोरी है, दोनों लिया है, रसगुल्ला भी खा लेंगे और खीर भी खा लेंगे, क्या हो गया, ठीक है। So this is this is how you should approach. Why should you be, there are two things. Yes, you can use them interchangeably.
आप नाम अगर आज के दिन देखें इंग्लिश एंड हिंदी की, प्रेसिडेंट हाउस तो नहीं बोलते हम, राष्ट्रपति भवन इंग्लिश में भी बोलते हैं, रक्षा मंत्री भी हम इंग्लिश में लिखते हैं, डिफेंस मिनिस्टर लिखते हैं, आजकल एक वो हो गया इंग्लिश में रक्षा मंत्री। तो रिपब्लिक ऑफ bharat अगर कोई लिख दे तो ठीक है। अब वो हमारा पासपोर्ट है, उस पर रिपब्लिक ऑफ india लिखा है because this is how world sees us, उस पर रिपब्लिक ऑफ india. बट कभी अगर इनविटेशन देना है, मूड हो गया किसी का, तो फिर रिपब्लिक ऑफ bharat भी लिख दिया। तो उसमें नहीं bharat मेरे को अच्छा लगता है, india I will choose, क्यों भाई? दो कलर के शर्ट पहन लो, कभी ब्लू पहन लो, कभी वाइट पहन लो, बिल्कुल थोड़ी हो जाए। अब आप देखो हम इतना सब करते हो तो एक और नाम भी तो हम लेते हैं, और वो <laughs> मुझे समझ नहीं आता कि जिस तरह का आजकल माहौल चल रहा है और वैसे चलता है या जैसे भी चल रहा था, एक नाम और है और वो नाम ओरिजिनली हमारा दिया हुआ नहीं, किसी और का दिया हुआ ही है। अब उसकी ओरिजिन क्या है उस पर कोई नहीं। हिंदुस्तान, अरे तो हिंदुस्तान मतलब वो तो आजकल में तो you should be सही हिंदुस्तान होना चाहिए, वो कोई नहीं बोल रहा। हिंदुस्तान भी यूज होता है, lot of people use it as Hindustan and we are very perfectly okay with Hindustan also. हमारा जब हम बोलते हैं bharat माता की जय, तो bharat के साथ हम माता लगाते हैं, माता के साथ bharat, और एक हमारा है। लेकिन एक और भी तो हमारा है जो बहुत अच्छे से यूज होता है, जय हिंद, हिंद की सेना, हिंद की सेना, जय हिंद। तो उसको जब जब, जब हम बोलते हैं जय हिंद, तो जय हिंद also exist. It is a salutation used in the armed forces, used by people who are in वर्दी की नौकरी, and it is generally used by normal civil population also, and it's a very strong word, जय हिंद। तो जय हिंद भी रहता है हमारा, bharat माता की भी जय रहता है। और जब मैच होता है तो india india ऐसे करके भी बोलते हैं, india india ऐसे करके भी बोलते हैं। और एवरी सब चीज़ की जगह है जहाँ द मेजॉरिटी रिलीजन जो कि उस उसकी बेसिक एसेंस है कि सब कुछ ही इंक्लूडेड है। किसी की पूजा कर लो, कोई सा गॉड समझ लो, नेचर की कर लो, नेचर में किसी एलिमेंट की कर लो, सूर्य की कर लो, अग्नि की कर लो, आकाश कहते हैं उसकी कर लो, पृथ्वी की कर लो, जल की कर लो, ठीक है, किसी पेड़ की कर लो, हर पशु पक्षी की कर लो, कुछ भी कर लो, तो इतनी इंक्लूसिविटी है। तो उसमें ये नामों में क्या, मैं तो कह रहा हूँ हिंदुस्तान का भी थोड़ा नाम मतलब ज़्यादा यूज़ करना चाहिए अपने को। india यूज़ करो, bharat यूज़ करो, हिंदुस्तान यूज़ करो, ठीक है। उससे पहले और भी <laughs> वाले नाम थे जो ओरिजिनल, वो थोड़े और संस्कृत है और वो जाते हैं, उतने ज़बान पे नहीं है तो ठीक है। अदरवाइज ये तीन तो बहुत आराम से यूज़ किया जाते हैं। और india और bharat तो लिखा गया, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया, ऑफिशियल, तो उसमें जैसे ऑफिशियल नाम हो गया कोई तो यूज़ कर सकता है। अब इसको ऐसा नहीं करना कि तेरे आधार पे क्या नाम लिखा है, तेरे पैन पे क्या लिखा है, पास, उसको ऐसे मत बनाना, देश है हमारा, बड़ी चीज़ है, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन में दोनों चीज़ें लिखी हैं, दोनों चीज़ों का अपना एलिमेंट है, दोनों में अलग वो आती है, bharat, रथ मतलब चलने वाली चीज़, ठीक है। तो कंटिन्यूस डायनामिक सिस्टम बताता है जो सिविलाइजेशन की कंटिन्यूटी है। बड़ी चीज़ है, गहरी चीज़ है। पर इंडिया भी अपनी एक चीज़ है, वो भी पुरानी चीज़ है। उसको एकदम ही आप ऐसे बोल दो कि नहीं नहीं टाटा, it is like something कि भी व्हाट्सएप ग्रुप भी यूज़ कर रहे हो, टेलीग्राम भी यूज़ कर रहे हो, इंटरचेंजेबली यूज़ कर लेते हो। नहीं मैं तो व्हाट्सएप ही करूँगा, नहीं मैं तो टेलीग्राम भी, दोनों यूज़ कर लो। नहीं मेरा तो एंड्रॉयड और आईफोन, अरे दोनों रख लो, क्या दिक्कत है। अगर जो ब्योत है जिसका रख सकते हैं, कंटिन्यूटी है, तो why not. एक ही गाड़ी यूज़ करूंगा इसी कंपनी की, दूसरी भी कर ले भाई, क्या दिक्कत है। ये कैसा वीडियो लगा बताना। हर चीज़ में कलेश मा, मापने की वो करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब हम चॉइसेस पे इस तरह आ जाते हैं कि यही अच्छी, मैं हमेशा बार बार ये डायलॉग एक लाइन इससे टेक अवे ले लो, किसी चीज़ को अच्छा होने के लिए दूसरी चीज़ को ख़राब नहीं होना। ये लाइन अगर हर चीज़ में लगा लोगे, अपने धर्म पे लगा लोगे कि अगर आपका धर्म अच्छा है, बहुत अच्छा है, प्रिय है, तो किसी और धर्म को ख़राब नहीं होना है आपके धर्म को अच्छा होने के लिए। आपका देश बहुत अच्छा है, national nationalism, patriotism, very good, तो आपके देश को अच्छा होने के लिए, आगे तरक्की करने के लिए किसी और देश को ख़राब नहीं होना है। यही जो एलिमेंट अभी जी ट्वेंटी के अंदर थीम थी, वासुदेव कुटुम्बकम, <laughs> प्रोनाउंसिएशन हर बार मैं कर जाता हूँ गड़बड़, ठीक है, मतलब world is a family type, ठीक है। तो ये जब एसेंस रहती है तो ये यही एसेंस है ना कि मेरी भी तरक्की हो, दूसरे की भी हो। ये व, व, ये कोई ऐसी वो नहीं है, जीरो सम गेम नहीं है लाइफ कि भैया ये तो a for one chap one person मतलब ट्रेडिंग हो रही है तो somebody has to lose money for somebody to gain, ऐसे वाली चीज़ नहीं है। जीवन मतलब ऐसा है कि हाँ सब एग्जिस्ट कर सकता है, सब अच्छा है, ठीक है। भारत बहुत अच्छा है, इंडिया भी बहुत अच्छा है, किसी ने कुछ नाम रख लिया उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे मार्केटिंग स्ट्रेटेजी में अच्छा ल, वैसे लगा, लेकिन अगर मेरी फिर भी ओपिनियन ले लो तो कई चीज़ें ऐसी होती हैं कि you don't equate with that somehow. मतलब वैसे तो मतलब स्मार्टनेस दे रहे हैं, क्योंकि जो ये जो अपोजिशन की पार्टी थी इनको तो कोई स्मार्टनेस वैसे ही नहीं करता था, सारी स्मार्टनेस यहीं हो रही थी, ये इंटेलिजेंट लग रहे थे, पर इनने एक ऐसी फील्ड में चले गए कि ये ज़बरदस्ती मतलब ना कि मतलब जब जो चीज़ आपके देश का नाम है उसको आप एक्रोनिम यूज़ कर रहे हो। अब कोई बहुत ज़्यादा दिमाग लगा ले तो भारत ब से स्टार्ट होता है, ब, ब, बी से स्टार्ट होता है, तो बस थोड़ा दो चार घंटे तो लगाने H A R A T का कुछ निकालने के लिए, बी से तो प्रोग्राम है ही, आपको पता है किस चीज़ का है, ठीक है, तो वो वो हो जाएगा, फिर तुम उसको वर्सेस बना दोगे, ये क्या बेवकूफ़ी कर रहे हो। तो मेरे हिसाब से मतलब ये थोड़ी सी उस हिसाब से थी, बट अगर कोई शाना है कर लेगा। और ये अलायंसेज इस तरह के बनते हैं, दस बार चेंज होते हैं, पचास बार नाम चेंज करते हैं। पहले यूपीए बोला करते, फिर यूपीए वन, यूपीए टू, फिर इनकी एनडीए, फिर ये इंडिया, फिर इनने घमंडिया, और ये, ये वो ये सब क्रिएटिविटी है। आप ये सोच लो एड्स का चल रहा है एंड वो सर्फ एक्सेल की और एरियल की लड़ाई हो रही है टाइप, या पेप्सी और उसकी हो रही है, बस ये हो रही है। इस पे, इस पे हम थोड़ा लड़ेंगे कभी।
मुझे तो आज तक समझ नहीं आता कि कभी हम लड़ते हैं कि भारती मित्तल जी बहुत अच्छे हैं या मुकेश अंबानी जी। कहते नहीं नहीं ऐसे क्यों लड़ना, ये तो बिजनेसमैन है। नहीं नहीं, जियो और एयरटेल वाले हैं ना, तो सर्विस प्रोवाइडर है। तो जियो एक सर्विस देता है, एयरटेल एक सर्विस देता है। आपको जिसकी सर्विस अच्छी लगे उसका नंबर रखो, नंबर पोर्टेबिलिटी करनी है पोर्टेबिलिटी करो। कलेश क्यों मुकते हो कि नहीं ये अच्छा ये बुरा, अरे भैया तेरे को जो अच्छा लगता है करो। उसी तरह मैं बार बार बोलता हूँ, ये सारे पॉलिटिशियन, सारी पार्टीज सर्विस प्रोवाइडर ही तो है कि भाई और बहनों हम आपको कुछ देंगे, तो सर्विस प्रोवाइडर, सर्विस प्रोवाइडर पे कौन लड़ता है? जिसकी सर्विस अच्छी लगे दबा दो उसका बटन, अगली नहीं ठीक लगे पाँच साल फिर चेंज कर दो। और बीच में भी इतनी आपको मौके मिलते हैं, इधर स्टे, अपने स्टेट में भी इलेक्शन होना ही होना है आपके, वो रहते हैं। और बार बार उस पर बार बार नहीं नहीं इसकी सर रोज लिखते हो एयरटेल की सर्विस बेकार है, एयरटेल की सर्विस बेकार है या जियो की बेकार है, बेकार लग रही तो चेंज कर दो। हाँ, कई चीज़ें चेंज करने में हमारे पास एक दिन, दो दिन, पाँच दिन का टाइम होता है, नोटिस होता है, कर सकते हैं। कई चीज़ें कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से हम पाँच साल में चेंज कर सकते हैं, ये एक फ़र्क है, क्योंकि गवर्नमेंट तो रोज़ चेंज नहीं हो सकती ना, रोज़ इलेक्शन नहीं हो सकते। तो बस कर लो, गलती होगी आपको अगली बार फिर सुधार कर लेना, ठीक है। पेशेंस रख लो, विधानसभा में सुधार कर लेना, विधानसभा में नहीं होता तो म्यूनिसपैलिटी में सुधार कर लो, म्यूनिसपैलिटी नहीं होता सरपंच में कर लो, वार्ड में कर लो। कितने हमारी मतलब मौके हैं, और हर एक को अलग अलग दे दो, हर फ्रेंड जरूरी है भाई, तू देश संभाल, तू ये संभाल, तू ये वाला संभाल, तू ये वाला संभाल, ऐसे भी कर सकते हो, सारी चीज़ कर सकते हो। तो इसमें ज़बरदस्ती मतलब मैं ये चैनल का उद्देश्य ये है कि मैं आपको और हमारे देशवासी जो हैं उनको थोड़ा सा रिलैक्स करना चाहता हूँ। इतने हाइपर मत हो, इतना है नहीं कुछ जितना आप हो रहे हो। ये जीवन छोटा है, देश की हिस्ट्री बहुत पुरानी है और बहुत आगे साल रहेगी। आप यहाँ पर सत्तर अस्सी साल गुजार के जाओगे, जिसमें से चालीस साल ही काम के हैं, आखिरी दस साल तो ऐसे ही बुझे दिए की तरह होते हैं, और शुरू के पंद्रह बीस साल लाइफ आपके कंट्रोल में नहीं होती। चालीस एक साल है आपके पास, उसमें बहुत कुछ अपने जीवन में भी करना है। उसमें अगर इतना टाइम एनर्जी इन चीज़ों में कर ली, तो मैं एक शीतलता और ठहराव देने वाला चैनल है ये। मेरे को बार बार कई बार ना तू इस आप पार्टी का है, तू अब तो मैं नाम ही ले रहा, तू इस वाली पार्टी का है, बीजेपी का है, तू कांग्रेस का है, तू एक आधा तो लेफ्टिस्ट कम्युनिस्ट बोलता। भाई मैं कोई सी का नहीं हूँ, मैं मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी का मेंबर नहीं हूँ, इट्स ए डिस्क्लेमर. मैं किसी का रजिस्टर्ड किसी का मेंबर नहीं हूँ। क्या मुझे कौन सी वाली अच्छी लगती है? मुझे किसी का कुछ अच्छा लगता है, किसी का कुछ अच्छा लगता है और किसी का कुछ लगता है। मेरा बस चले तो मैं ये बोलूँ कि भाई इसका, इस पार्टी का प्रधानमंत्री बन जाए, पर इस पार्टी का फाइनेंस मिनिस्टर बने, वो शाना है, उस पार्टी का फॉरेन मिनिस्टर हो जाए, इस वाले का ये हो जाए, ठीक है। तो मेरा मन चले तो ऐसा है, मेरा दिल तो ये माँगता है, बट लोग यहाँ पैकेज में ही आते हैं, अनफॉर्चुनेट है। हो सकता है अगले बीस तीस साल में हमारा देश ऐसा हो जाए कि कुछ सिस्टम ऐसा हो जाए कि मतलब ऐसा नहीं कि ये पार्टी ही है तो बस इस पार्टी में दो शाणे हैं, तीन शाणे हैं <laughs> या चार है, बाकी सारे बावड़ी बूच लेके फौज इकट्ठी कर रखी है, किसी लायक नहीं है, ठीक है, कुछ नहीं है। मैं आज के दिन अगर आपसे नाम पूछने लग जाऊँ ना, आपके मिनिस्टरों के, चाहे गवर्नमेंट आपकी स्टेट वाली है और आपकी या सेंटर वाली है, अदर देन द जो मेन सीएम पीएम और दो चार नाम है ना, आपको नाम ही नहीं पता। ये हालात हो चुके हैं क्योंकि वो, वो, वो नाम नहीं पता, यानी उसको विजिबली कुछ करता दिखता समझता नहीं दिख रहा ना, फीडबैक भी तो लेना पड़ता है ना, मैंने ये किया ये किया। अब जैसे हम गडकरी जी का नाम जानते हैं as a minister for road, क्या हम बाकी कितने कैबिनेट मिनिस्टर है, कौन सा कौन सी वाली दिख रहा है जानते हैं क्या? मैं यहाँ टेस्ट लेने लग जाऊँ तो मतलब मैं भी नहीं जानता, मैं कौन सा, मैं कह रहा हूँ कि मैं जा, जानूँ कैसे मैं, मतलब मेरे को तो एग्ज़ाम देना नहीं कोई कि मेरे को जाके नॉलेज चाहिए जीके, मेरे को तो भाई जो कुछ करता समझता दिखेगा, शाना दिखेगा, अब दिखेगा। अब जैसे जयशंकर जी हैं, सब नाम जानते हैं उनका, तो दिखते हैं भाई सब, मतलब प्रेजेंस है। गडकरी जी तो मिनिस्टर तीन चार का तो प्रेजेंस दिखता है, बाकी नीचे इधर लेफ्ट राइट तो पता ही नहीं कौन है, पता ही नहीं कुछ कर रहा है नहीं कर रहा। और वो स्टेट गवर्नमेंट्स में भी यही है, सीएम का नाम सबको पता है, बाकी मामला ऐसा ही है। तो I hope ये चर्चा को आप इस तरह समझेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत लोगों के अच्छे कमेंट्स ये आ रहे हैं कि न्यूज़ चैनल देखनी बंद कर दी हैं और ये वाला मेरा चैनल देख के ही लाइफ में काफ़ी सुकून और क्लैरिटी मिल जा रही है। बाहर क्या करना है उस इंटरनल स्पेस में बता रहा हूँ, चेंज करने के लिए क्या है, हमें इंजॉय करना है। हम वोटर्स हैं, हम जनता हैं, हम प्रजा हैं, ठीक है। हमें आराम से इंजॉय करना है, देखना है, मज़े लेने हैं और रिलैक्स रहना है। हमें लड़ना नहीं, हमें बड़ा ऑब्जर्व करना है। हाँ, ये जैसे मैच नहीं ऑब्जर्व करते आप किसी का, ऐसे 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 करना और उसका मज़ा लेना है। क्योंकि यहाँ पर when we से इंडिया और वर्सेस bharat, अरे भैया दोनों ही हमारे देश हैं, कोई अलग नहीं है, इनको वर्सेस नहीं करना, ये एक ही हैं, ये हम ही हैं और आपस में ऐसे नहीं लड़ते, ठीक है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you very much.